ये सरकार नमस्कार, माहौल जबरदस्त शानदार। आई होप आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही है एंड आपके एंड पे रिवीजन फास्ट हो रहा है। एंड सर आइए अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं हम, tax invoice, debit note, credit note and other document. देखिए चैप्टर नंबर 13। सरकार आइए सर, सबसे पहली बात बहुत इजी है सर, टैक्स इनवॉइस कब इश्यू करना पड़ता है सर? इन केस अगर आप गुड्स सप्लाई कर रहे हो तो time limit to issue the invoice, sir invoice is required to be issued on और बिफोर रिमूवल ऑफ द गुड्स। जहां पर movement of the goods involve होता है वहां पे रिमूवल करने से पहले उस दिन या उससे पहले आपको बिल इशू करना पड़ेगा। पर जहां पे movement of the goods involve नहीं होता है तो when the goods were made available to the customer, when goods are delivered to the customer, sir जब उसको गुड्स अवेलेबल करा दिए उस दिन या उससे पहले आपको बिल इशू करना पड़ता है। एंड सर अगर सेल ऑन अप्रूवल बेस पे भेजा है आपने बेटा, तो जब गुड्स मेरे यहाँ से रिमूव होगा तब डिलीवरी चालान के बेस पे जाएगा, और सेल ऑन अप्रूवल बेस के केस में सर इनवॉइस कब इशू करना पड़ता है? या तो वो मुझे अप्रूवल दे दे मतलब सप्लाई हो गया, या 6 month from the removal whichever is earlier मेरे को इनवॉइस इश्यू करना पड़ता है बच्चों। हाँ है ना भाई सर? अच्छा गुड्स के बारे में दो तीन बातें यही बताता हूं, आगे आएगी पर यही पढ़ा देता हूं मैं आपको बच्चा। सर अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स है, क्या है मालिक सर, जैसे याद दे रखा है, इन केस अगर आपने continuous supply of goods, uh, supply किया बेटा, ये रहा, ठीक है sir, sale on approval basis वाला मैंने पढ़ा दिया आपको। अब सुनना, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स अगर आप सप्लाई करते हो, जैसे गैस के थ्रू आप पाइपलाइन, अ, पाइपलाइन के थ्रू आप गैस सप्लाई कर रहे हो बेटा, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स, तो ऐसे केस में सर इनवॉइस कब इशू करना है तो पीरियोडिकली या तो सप्लायर क्या करेगा, आपको स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट इशू करेगा कि इतना आपने गैस कंज्यूम किया है उस दिन या उससे पहले, या फिर पीरियोडिकली रेसिपिएंट आपको पेमेंट करेगा as per terms of contract. तो जब वो पेमेंट कर रहा है उस दिन या उससे पहले मेरे को इनवॉइस इशू करना पड़ता है बेटा। क्लियर? तो सर या तो मैं supplier statement, statement of account issue कर रहा है या रेसिपिएंट पेमेंट कर रहा है पीरियोडिकली सप्लायर को, तो which ever is earlier उस दिन मेरे को उतने अमाउंट का इनवॉइस इशू करना पड़ता है अगर goods on continuous supply goods है तो बेटा। ठीक है सर। और अगर गुड्स ऑन अप्रूवल बेस पे अगर आपने बेचा है तो ऐसे केस में 6 मंथ फ्रॉम द रिमूवल और एक्चुअल सप्लाई हो गया which ever is earlier मेरे को इनवॉइस इशू करना पड़ेगा बेटा। ठीक है, ये तो बातें करी मैंने किसके रिगार्डिंग, गुड्स के रिगार्डिंग। आइए सर्विसेज की बात करता हूं बच्चा। सर्विसेज में बिल कब इशू करना पड़ता है बेटा? सर ध्यान देना, सर्विसेज में 30 डेज का वक्त मिलता है, पर 30 दिन कब से? From the date, from the date of provision of service, मतलब जब सर्विसेज कंप्लीट हुई वहां से 30 दिन बेटा। पर Banking company, financial institution including NBFC और इंश्योरेंस कंपनी के केस में बोल दिया क्या कि आपको invoice can be issued within 45 days का टाइम दिया गया है बेटा आपको। Clear? From the date of completion service आपको 45 डेज के अंदर इनवॉइस इशू करना पड़ेगा बेटा, ठीक है। अच्छा, अब सर्विसेज की बात कर रहा हूं मैं आपसे बेटा, तो एक दो बातें और करता हूं। In case of continuous supply of service, क्या बोला मालिक? In case of continuous supply of service invoice कब इशू करना पड़ता है? अगर आपने कोई ऐसा इवेंट फिक्स कर रखा है जिसके होने पर रेसिपिएंट पे लायबिलिटी आएगी for making payment to the supplier, जैसे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन बेटा, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में इवेंट फिक्स है कि सर इतना परसेंट बिल्डिंग कंप्लीट होगी तो आपको इतना पेमेंट करना पड़ेगा, इतना परसेंट बिल्डिंग कंप्लीट तो आपको इतना पेमेंट करना पड़ेगा। तो जिस दिन वो इवेंट होगा on the happening of which recipient पर लायबिलिटी आती for making payment to the supplier, तो उस दिन या उससे पहले पहले सर उस सप्लायर को इनवॉइस इश्यू करना पड़ेगा उतने अमाउंट के लिए जितना अमाउंट ड्यू होने वाला बेटा। सेकंड, अगर कोई due date of payment fix है, जैसे टेलीफोन बिल बेटा, पेमेंट का ड्यू डेट फिक्स होता है बेटा, ड्यू डेट पे पेमेंट करना पड़ेगा आपको, तो जब ड्यू डेट आएगा उससे पहले पहले इनवॉइस इश्यू करना पड़ेगा बेटा सर। और इन एनी अदर केस ना ड्यू डेट फिक्स है बेटा, ना ऐसा कोई इवेंट फिक्स है जिसके होने पर रेसिपिएंट पे लायबिलिटी आएगी for making payment to the supplier, ऐसा कोई इवेंट फिक्स नहीं है। तो जब जब भी रेसिपिएंट सप्लायर को पेमेंट करेगा कंसिडरेशन का, उस दिन उतने उतने अमाउंट का, उस दिन या उससे पहले उतने अमाउंट का बिल इशू करना पड़ेगा सप्लायर को in case of continuous supply of service. यहां 30 दिन का वक्त नहीं मिलता है बेटा, 30 दिन का वक्त नहीं मिलता है। क्लियर? डन। अच्छा, अब सर मान लो कोई कॉन्ट्रैक्ट मैंने किया आपसे रोड बनाने का, 100 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है बेटा, पर किसी कारण से कॉन्ट्रैक्ट पहले ही टर्मिनेट हो गया before the completion of supply, तो जिस दिन वो टर्मिनेट हुआ है कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट टूट गया है, उस दिन या उससे पहले उतने अमाउंट का मेरे को इन्वॉइस इशू करना पड़ेगा जितने अमाउंट का कॉन्ट्रैक्ट मैंने कर चुका हूं बेटा, जितने अमाउंट का काम कर चुका हूं। जैसे 20 करोड़ का काम कर दिया, आउट ऑफ 100 करोड़ 20 करोड़ का काम कर दिया, तो 20 करोड़ का मेरे को इन्वॉइस इशू करना पड़ेगा। कब? जब कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट होगा उस दिन या उससे पहले बेटा। क्लियर? डन। सरकार अब आइए कुछ बातें और कर लेते हैं बच्चों। सर रिगार्डिंग टैक्स इनवॉइस, सबसे पहली बात, अगर मेरे कस्टमर अनरजिस्टर्ड है या रजिस्टर्ड है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इनवॉइस इश्यू करना पड़ता है बेटा। पर अगर value of supply is less than rupees 200 और मेरे कस्टमर अनरजिस्टर्ड है, बी टू सी सप्लाई है और value of supply is less than 200, तो ऐसे केस में मैं चाहूं तो उस पर्टिकुलर सप्लाई का इनवॉइस इश्यू ना करूं और डे एंड पर जब दिन खत्म होगा शाम को दुकान बंद करने से पहले एक कंसोलिडेटेड टैक्स इनवॉइस इश्यू कर दूं कि मैंने पूरे दिन में ये गुड्स बेचे, इन, इन लो-, सर ये, ये गुड्स बेचे और सर उनका कंसोलिडेटेड इनवॉइस ये रहा बेटा। पर अगर मेरे कस्टमर रजिस्टर्ड है तो, तो ऐसे केस में 2 रुपए का बिल भी क्यों ना हो इश्यू तो करना ही पड़ेगा बेटा। क्लियर? डन। अच्छा, अगर कस्टमर अनरजिस्टर्ड है तो सर दो सौ रुपए से कम का बिल है, दो सौ का तो इश्यू करना पड़ेगा, दो सौ से कम का है तो बिल इश्यू करने की जरूरत नहीं। पर अगर कस्टमर बिल मांग लेता है, मान लो मैंने वन फिफ्टी का सेल किया, कस्टमर अनरजिस्टर्ड, पर वो बोलता है नहीं मेरे को तो बिल चाहिए, तो देना पड़ेगा सर। क्लियर? ठीक सर। आइए बच्चों, एग्जेम्प्ट गुड्स अगर आप सप्लाई करते हो या अगर आप कंपोजिशन स्कीम वाले पर्सन हो तो ऐसे केस में टैक्स इनवॉइस इशू नहीं करते हो, आप क्या इशू करते हो बेटा? बिल ऑफ सप्लाई इशू करते हो instead of tax invoice. Clear? अच्छा, आरसीएम में जहां पे भी रेसिपिएंट की लायबिलिटी आती है अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, वहां अगर सप्लायर ऑफ गुड्स और सर्विस अनरजिस्टर्ड है, सप्लायर अगर अनरजिस्टर्ड है और रिवर्स चार्ज में रेसिपिएंट की लायबिलिटी आ रही है तो ऐसे केस में रेसिपिएंट को खुद को खुद पे टैक्स इनवॉइस इशू करना पड़ता है। पर सप्लायर अगर रजिस्टर्ड है और रिवर्स चार्ज लगता है और रेसिपिएंट लायबल है तो वहां टैक्स इनवॉइस रेसिपिएंट को खुद पे इशू करने की जरूरत नहीं होती है। फिर सर ध्यान दीजिएगा बेटा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में जब जब भी रेसिपिएंट सप्लायर को पेमेंट करता है तब तब उसको पेमेंट वाउचर भी इशू करना पड़ता है बेटा, भले ही सप्लायर रजिस्टर्ड हो या ना हो, पेमेंट वाउचर तो हमेशा इशू होगा सर। अगर सप्लायर सर रजिस्टर्ड हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, रेसिपिएंट को रिवर्स चार्ज में लायबिलिटी आ रही तो उसको सर पेमेंट वाउचर इशू करना पड़ेगा। पर हाँ, सप्लायर अगर अनरजिस्टर्ड है और रिवर्स चार्ज में रेसिपिएंट की लायबिलिटी तो ऐसे केस में उसको कंपलसरी टैक्स इनवॉइस खुद को खुद पे इशू करना ही पड़ेगा। ओके सर, अगर कभी भी एडवांस रिसीव होता है, भले गुड्स का हो या सर्विसेज का हो, अगर एडवांस आया तो कस्टमर को supplier will issue the receipt voucher. हाँ, अब क्वेश्चन आता है क्या, अगर आपने मेरे को सर्विसेज के लिए एडवांस दिया मान लो, और आपको पता है क्या सर्विसेज के एडवांस आने पर GST लगता है बेटा। अब आपने जो मुझे एडवांस दिया है, अब ये डिफाइन नहीं कि आप मेरे से इंट्रास्टेट परचेस करोगे कि इंटरस्टेट परचेस करोगे, ये बाद में पता पड़ेगा सर। तो एक बार मैं क्या करूंगा, उसको इंटरस्टेट मानते हुए आईजीएसटी पे कर दूंगा। और सर अगर रेट ऑफ टैक्स डिफाइन नहीं हो पा रही भी कि आप मेरे से कौन सा सप्लाई लेने वाले हो, ये डिफाइन नहीं है। मैं मल्टीपल सर्विस देता हूं, किसी पे रेट है एटीन परसेंट, किसी पे ट्वेंटी एट है, किसी पे फाइव है। तो एक बार जब आपने मुझे एडवांस दिया है तब ये नहीं पता कि कौन सी सर्विस आप मेरे से लेने वाले हो, तो एक बार एटीन परसेंट टैक्स लगा दूंगा। और ये डिफाइन नहीं कि इंटर है कि इंटर है, तो एक बार इंटरस्टेट मानते हुए आईजीएसटी पे कर दूंगा बेटा। क्लियर? डन। अब मान लो आपने मुझे एडवांस दिया, मैंने आपको रिसीट वाउचर इश्यू कर दिया, अब कल को किसी कारण से वो कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया और आपने मेरे को जो एडवांस दिया था वो, वो मैं आपको क्या कर रहा हूं, रिफंड कर रहा हूं। तो इन केस अगर मैं रिफंड ऑफ एडवांस करता हूं तो मेरे को रिफंड वाउचर इश्यू करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा बेटा? रिफंड वाउचर इश्यू करना पड़ेगा। और उस रिफंड वाउचर में उस ओरिजिनल रिसीट वाउचर का रेफरेंस नंबर दूंगा कि उस रिसीट वाउचर का मैं ये रिफंड इश्यू कर रहा हूं बेटा। जितना अमाउंट मैंने आपको रिफंड किया होगा उतना अमाउंट का मैं रिफंड वाउचर इश्यू कर दूंगा बेटा। और हाँ, सर्विसेज के केस में अगर उस एडवांस पे मैंने टैक्स पे कर दिया था तो रिफंड वाउचर इशू करते वक्त जो टैक्स जितना मैं आपको रिफंड कर रहा हूं उतना प्रोपोर्शनेट में टैक्स का गवर्नमेंट से रिफंड लेके आ सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके मालिक, ठीक सर। आइए बच्चों, now manner of issuing the invoice.
अगर गुड्स बेचा है तो इनवॉइस हमेशा तीन कॉपी में इशू होता है, ट्रिप्लिकेट कॉपी में इशू होता है, original for recipient, duplicate for transporter और triplicate for assessee himself. Sir और सर्विसेज के केस में डुप्लीकेट कॉपी में बिल इशू होता है, original for, uh, recipient and duplicate for supplier himself. Clear? ठीक सर, आइए आ रहा है क्या रिवाइज टैक्स इनवॉइस? बड़ा सुंदर पॉइंट है, बड़ा अच्छा पॉइंट है, एग्जामिनेशन के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। रिवाइज टैक्स इनवॉइस क्या होता है बच्चों? मान लो कोई असेसी है, उस पर लायबिलिटी फॉर रजिस्ट्रेशन आई कब बेटा? 14 फेब को। अगर उसने विद इन 30 डेज रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर दिया, मान लो अप्लाई किया 3 मार्च को, सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिला कब? 5 मार्च को। सर 14 फेब को ही बिकम लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन, और अगर वो 30 डेज में रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर देता है तो भले ही रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट उसको 5 मार्च को मिला, but effective date of registration will be fourteen of Feb. Sir ये है क्या इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, ये हमने और हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है बेटा। अब सर 14 फेब से वो इफेक्टिवली रजिस्टर्ड हो गया, मतलब 14 फेब से उसकी GST की लायबिलिटी आएगी सर। पर सर 14 फेब से लेके 4 मार्च तक जो उसने सप्लाई किए होंगे उसके लिए टैक्स इनवॉइस तो उसने इश्यू नहीं किया होगा, क्योंकि उसके पास उस टाइम तक रजिस्ट्रेशन नंबर था नहीं बेटा। तो सर 14 फेब से लेके 4 मार्च तक जो उसने इनवॉइसेस इश्यू किए उन सब इनवॉइसेस के रेस्पेक्ट में वो रिवाइज टैक्स इनवॉइस इश्यू कर सकता है, कस्टमर को टैक्स लिख के बिल दे सकता है और उन रिवाइज टैक्स इनवॉइस के बेस पे कस्टमर को आईटीसी मिल जाएगा। एंड सर 5 मार्च से एक महीने के अंदर अंदर ही can serve the revise tax invoice within 1 month from fifth March. एक महीने के अंदर अंदर वो रिवाइज टैक्स इनवॉइस इशू कर सकता है अपने कस्टमर्स को in respect of supplies, in respect of supplies which are made between 14 Feb till 4th of March. Okay मालिक, क्लियर, डन। तो ये था क्या रिवाइज टैक्स इनवॉइस बच्चों, हाँ है ना भाई? ओके। अच्छा अब मान लो मेरे कस्टमर्स कौन है, अनरजिस्टर्ड है बेटा, तो क्या हर एक को मैं बुला बुला के रिवाइज टैक्स इनवॉइस दूँगा? आंसर इज नो। ऐसे केस में मैं चाहूँ तो एक consolidated revise tax invoice issue कर सकता हूँ in respect of all taxable supplies made to unregistered recipient. पर अगर मेरा इंटरस्टेट सप्लाई था और बी टू सी सप्लाई था बेटा, तो मैं consolidated revise tax invoice issue करूँगा। पर सर ऐसे केस में ध्यान देना बच्चों, सर अगर मेरे कस्टमर्स को जो मेरे इंटरस्टेट सप्लाई किया है अगर उसकी वैल्यू इज एक्सीडिंग 2.5 लाख, कितना एक्सीडिंग 2.5 लाख इंटरस्टेट सप्लाई किया, तो उस पर्टिकुलर सप्लाई का इंटरस्टेट अनरजिस्टर्ड को बेचा है, देखो रजिस्टर्ड को बेचा तो बी टू तो बी टू बी सप्लाई हो गया, तो हर इनवॉइस भली वैल्यू कितना भी हो रिवाइज टैक्स इनवॉइस इश्यू होगा ही होगा बेटा। कस्टमर अनरजिस्टर्ड तो ही बात कर रहा हूँ बेटा मैं, और वैल्यू क्या है एक्सीडिंग 2.5 लाख, और वो भी कब इंटरस्टेट, तो ऐसे केस में उस पर्टिकुलर सप्लाई का मेरे को सेपरेट बिल इश्यू करना पड़ेगा। बाकी सारे सप्लाई के लिए मैं चाहूँ तो कंसोलिडेटेड टैक्स इनवॉइस इश्यू कर सकता हूँ बेटा मैं, स्टेट वाइज रेट वाइज बच्चा।
क्लियर? जितने स्टेट को बेचा बेटा उतने स्टेट का अलग अलग टैक्स इनवॉइस इशू होगा बेटा। क्लियर? भले कंसोलिडेटेड इशू करूंगा पर राजस्थान के लिए अलग, मैं मान लो महाराष्ट्र में हूं, राजस्थान के लिए बिल अलग इशू करूंगा, गुजरात में जो सेल किया उसका अलग बिल इशू करूंगा, सो दैट रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट को रेवेन्यू मिल पाए बेटा, प्लेस ऑफ सप्लाई के अकॉर्डिंग बेटा। आइए बच्चों, अब आ रहा है क्या, कंटेंट्स ऑफ इनवॉइसेस और वाउचर्स बच्चा। तो जितने भी, मंगेश भैया ये एक बार एसी का रिमोट जो ना इसे थोड़ा तेज कर देना एसी बस। सर कंटेंट, अच्छा ध्यान देना बच्चा, इनवॉइस का कोई फॉर्मेट फिक्स नहीं किया है, इनवॉइस का कोई फॉर्मेट फिक्स नहीं हो रखा है। आप चाहे तो अपना फॉर्मेट बनाए, हमें कोई दिक्कत नहीं, पर इनवॉइस में ये सब फॉलोइंग इंफॉर्मेशन तो होनी चाहिए बेटा। तो सर गवर्नमेंट ने क्या किया, इंफॉर्मेशन क्या क्या लिखना है वो कंपलसरी किया हुआ है बेटा, ये एटलीस्ट ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, एक्स्ट्रा कुछ लिखना है आप लिखिए, कोई फॉर्मेट फिक्स नहीं किया। सर आप हॉरिजॉन्टल बिल इशू करें, वर्टिकल इशू करें, मैनुअल बिल इशू करें, इलेक्ट्रॉनिक बिल इशू करें, हमें कोई दिक्कत नहीं बेटा सर, पर ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। सर यहाँ पे मैंने सारे ही जो वाउचर्स और इनवॉइस होते हैं उन सबका मैंने टेबल बना रखा है बहुत सुंदरता से। Normal tax invoice, revise tax invoice, bill of supply, debit note, credit note, receipt voucher, refund voucher, payment voucher बच्चा। कंटेंट क्या क्या होना चाहिए? सबसे पहली बात, name, address and GST number of the supplier her case में होना चाहिए बेटा। Sir 16 digit consecutive serial number alpha numeric sir होना चाहिए, मैक्सिमम 16 डिजिट हो सकते हैं बच्चा उसके अंदर, सब में होना चाहिए बेटा ये। डेट ऑफ इशू सब में होना चाहिए बेटा। रेसिपिएंट इज रजिस्टर्ड तो उसका नाम, एड्रेस, GST नंबर और अगर वो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होल्डर है तो यूआईएन नंबर बच्चा, ठीक है। फिर अगर कस्टमर रजिस्टर्ड नहीं है पर अगर value of supply is rupees fifty thousand और मोर देन रुपीज फिफ्टी थाउजेंड तो उसका नाम, एड्रेस और उसका स्टेट का नाम और उसका स्टेट का कोड ये मेरे को लिखना पड़ेगा बेटा, ठीक है सर। अच्छा देन ना बेटा पेमेंट वाउचर की केस में तो रेसिपिएंट कौन है, मैं खुद हूँ, रिवर्स चार्ज में खुद लाइबिलिटी आ रही है बच्चा, क्लियर। रिवर्स चार्ज में रेसिपिएंट खुद लायबल है, सप्लायर कौन है सर, ऐसा पर्सन है जिसमें, जिसके सप्लाई पे रिवर्स चार्ज में मेरे को टैक्स पे करना है, तो ऐसे केस में सप्लायर सर अनरजिस्टर्ड है और वैल्यू कितना भी हो सर कोई मतलब नहीं है सर, वहां पे मेरे को कोई कस्टमर का नाम लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि कस्टमर का नाम है ही कौन, मैं खुद बेटा। अरे कस्टमर कौन है बेटा, रेसिपिएंट कौन है, मैं खुद ही तो हूं, वो तो सप्लायर के बिहाफ में मैं खुद इनवॉइस इशू कर रहा हूं बेटा, क्लियर सर। इसलिए यहाँ पे कस्टमर का नाम, एड्रेस तो वैसे भी खुद में बिल पे लिखा ही होगा ना बेटा। वापस सुनना बेटा, सप्लायर अनरजिस्टर्ड, रेसिपिएंट रजिस्टर्ड बेटा, क्लियर। रिवर्स चार्ज में मेरी लाइबिलिटी, तो मैंने खुद ने खुद पे टैक्स इनवॉइस इशू किया होगा, तो टैक्स इनवॉइस में तो सारी इन्फॉर्मेशन जो है लिखी वो लिखी होगी बेटा। अब सप्लायर रजिस्टर्ड हो या ना हो, रिवर्स चार्ज में रेसिपिएंट की लाइबिलिटी आएगी तो रेसिपिएंट क्या करेगा बेटा सर, पेमेंट वाउचर इशू करेगा, तो रेसिपिएंट को खुद ही तो है, तो पेमेंट वाउचर जब खुद ने इशू किया होगा तो उसमें खुद का नाम और एड्रेस तो लिखा ही होगा बेटा हमेशा, इसलिए यहाँ डैश लिखा है बेटा। आइए अब सर क्या है सर, अगर कस्टमर अनरजिस्टर्ड है।
और value of supply is less than 50,000, तो अगर वो चाहे तो बोले तो अपना नाम लिखवा देना बेटा, वरना नाम एड्रेस लिखने की जरूरत नहीं है। कस्टमर बोलता है मेरा नाम लिखो तो लिख देना बेटा। Now then HSN code of the goods और सर्विसेज बच्चों। फिर सर डिस्क्रिप्शन द गुड्स और सर्विस और बहुत बेटा। फिर क्वांटिटी अगर गुड्स है तो बेटा। Then total value of supply कितना है, फिर टैक्सेबल वैल्यू कितना है, मान लो डिस्काउंट दिया तो टोटल वैल्यू इतना है, लेस डिस्काउंट टैक्सेबल वैल्यू इतना आ गया बच्चा। फिर एडवांस कितना लिया रिसीट वाउचर के केस में, एडवांस में से रिफंड कितना किया रिफंड वाउचर के केस में, अमाउंट पेड अगर रिवर्स चार्ज में रेसिपिएंट लायबल है तो सर पेमेंट वाउचर में अमाउंट कितना पे किया उसने लिखेगा बेटा। देन रेट ऑफ टैक्स हर केस में लिखना पड़ेगा उसको सर, अमाउंट ऑफ टैक्स लिखना पड़ेगा, सीजीएसटी अलग, एसजीएसटी अलग और आईजीएसटी तो आईजीएसटी अलग बेटा। इंटर स्टेट सप्लाई किया बेटा तो प्लेस ऑफ सप्लाई लिखना कंपलसरी, ध्यान रखना हमेशा, क्लियर। इंटर स्टेट सप्लाई के केस में प्लेस ऑफ सप्लाई लिखना compulsory. Then bill to ship to model अगर है, आप बिल किसी और को लिख रहे हो, डिलीवरी कहीं और कर रहे हो, तो डिलीवरी का एड्रेस भी लिखना कंपलसरी है। देन सर जहां रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करना होता है तो बिल पे लिखना पड़ेगा is the invoice issued under reverse charge, answer yes, clear. तो सर बिल ऑफ सप्लाई हो या टैक्स इनवॉइस हो, खुद को खुद पे इशू करना पड़ता है, आपको मेंशन करना पड़ेगा कि yes this is issued under reverse charge. Then signature या digital signature of the supplier या उसका ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव बेटा। देन नेचर ऑफ डॉक्यूमेंट, भाई डेबिट नोट है क्रेडिट नोट है क्या है लिखना पड़ेगा ऊपर बेटा। Then serial number and date of the invoice और बिल ऑफ सप्लाई और रिसिप्ट वाउचर बेटा। आपने मान लो क्या इशू किया है sir, revise tax invoice issue किया तो उसमें ओरिजिनल इनवॉइस का नंबर लिखना पड़ेगा कि ये इनवॉइस नंबर था जिसके रेस्पेक्ट में मैंने क्या किया है, रिवाइज टैक्स इनवॉइस इशू किया है। आपने डेबिट नोट क्रेडिट नोट इशू किया है तो डेबिट नोट क्रेडिट नोट में लिखना पड़ेगा क्या, कौन से इनवॉइस नंबर के रेस्पेक्ट में आपने डेबिट नोट क्रेडिट नोट इशू किया है। देन रिफंड वाउचर इशू किया तो आपको रेफरेंस नंबर देना पड़ेगा किसका, रिसीट वाउचर का, कि ये रिसीट वाउचर के रेफरेंस में मैंने रिफंड वाउचर इशू किया है। आई होप चीजें समझ में आई बेटा आपको। एंड देन क्यूआर कोड, अरे हाँ है ना भाई सर हम पढ़ेंगे गवर्नमेंट नोटिफाइड वेबसाइट से, जिन लोगों को ई इनवॉइस इशू करना पड़ता है उनको ई बिल पर क्यूआर कोड भी लिखना पड़ेगा, भले वो टैक्स इनवॉइस इशू करे, भले वो बिल ऑफ सप्लाई इशू करे या डेबिट नोट या क्रेडिट नोट इशू करे बेटा। क्लियर माहौल सर। प्लस अगर मैं ओआईडीआर सर्विस सप्लाई कर रहा हूं या मैं ऑनलाइन मनी गेमिंग सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं या मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू सर्विसेज सप्लाई कर रहा हूं, सर्विसेज की बात कर रहा हूं केवल बेटा, या इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर खुद अपनी सर्विस दे रहा है बेटा, तो कस्टमर अगर अनरजिस्टर्ड है तो इररेस्पेक्टिव ऑफ वैल्यू, 100 रुपए का बिल ही क्यों ना हो, उसमें जिस स्टेट में वो रेसिपिएंट लोकेटेड है वो स्टेट का नाम लिखना पड़ेगा और उस स्टेट को ही मान लेंगे एड्रेस ऑन रिकॉर्ड। क्लियर? ऐसा क्यों करवाया? क्योंकि सर ये सर्विसेज है, गुड्स की बात नहीं कर रहा हूं। गुड्स में तो कहां गुड्स डिलीवर हो रहा है पता पड़ जाएगा बेटा। सर्विसेज में Consumption based tax, services कहां कंज्यूम हुई, कस्टमर अनरजिस्टर्ड बेटा, तो उसका स्टेट का नाम लिखना पड़ेगा, उसके स्टेट को रेवेन्यू जाएगी, इसलिए स्टेट का नाम लिखना कंपलसरी और उसी को एड्रेस ऑन रिकॉर्ड मान लेंगे बेटा। क्लियर? किन किन केस में? Online money gaming, then ECO के थ्रू आपने सर्विसेज सप्लाई करी, या ईसीओ खुद सर्विस दे रहा है, या आप ओआईडीआर सर्विस दे रहे हो किसको, अनरजिस्टर्ड पर्सन को, तो ऐसे केस में इररेस्पेक्टिव वैल्यू आपको एड्रेस ऑफ द स्टेट, आपको स्टेट का नाम लिखना पड़ेगा और उसी को एड्रेस ऑन रिकॉर्ड मान लेंगे बेटा। क्लियर? डन। आइए बच्चों, सर एक जस्ट एग्जांपल के लिए मैंने आपको यहाँ पे सैंपल टैक्स इनवॉइस दे रखा है। सैंपल टैक्स इनवॉइस में वो सारे कंटेंट जो बिल पे होने चाहिए, जो भी हमने पढ़े वो यहाँ दे रखे हैं आपकी रेफरेंस के लिए, सो that आपको ध्यान रहे बेटा। आइए बच्चों, एचएसएन कोड ध्यान देना बच्चों, हर गुड्स और सर्विस को आठ डिजिट एचएसएन कोड दिया है, पर आपको सारे आठ डिजिट लिखने की जरूरत नहीं है, आप लिखो कोई दिक्कत नहीं बेटा। पर अगर आपका प्रीसीडिंग ईयर में turnover was up to rupees five C R तो केवल चार डिजिट एचएसएन कोड लिखना है बेटा, और मोर देन फाइव सीआर अगर आपका टर्नओवर था तो सिक्स डिजिट एचएसएन कोड आपको लिखना पड़ेगा बेटा। ज्यादा लिखना चाहो आप लिखो बेटा। अच्छा, अगर आपके कस्टमर्स अनरजिस्टर्ड है, क्या है बेटा, अनरजिस्टर्ड, और अगर आपका टर्नओवर प्रीवियस ईयर में कितना था बेटा, अप टू रुपीज फाइव करोड़, तो ऐसे केस में आप चाहे तो एचएसएन कोड नहीं भी लिखेंगे तो भी चल जाएगा, वरना अगर कस्टमर रजिस्टर्ड है तो फोर डिजिट एचएसएन कोड लिखना पड़ता है बेटा आपको। ठीक है, आओ बच्चों, invoice cum bill of supply, ये क्या होता है मेरा मालिक? सरकार, invoice cum bill of supply, मान लो मेरी दुकान है बेटा, मैं एग्जेम्प्ट गुड्स या सर्विस सप्लाई करता हूं तो मैं बिल ऑफ सप्लाई इश्यू करूंगा, मैं taxable goods taxable service supply करता हूं तो टैक्स इनवॉइस इश्यू करूंगा। पर सर मान लो मेरी दुकान पे कुछ गुड्स टैक्सेबल है, कुछ एग्जेम्प्ट है सर, मेरे कस्टमर अगर अनरजिस्टर्ड है और वो मेरे से टैक्सेबल गुड्स और सर्विस भी खरीदते हैं और एग्जेम्प्ट गुड्स और सर्विस भी खरीदते हैं, तो ऐसे केस में मैं चाहूं तो एक सिंगल डॉक्यूमेंट इश्यू कर सकता हूं, उसका नाम क्या होगा, invoice cum bill of supply, और उसमें टैक्सेबल गुड्स और सर्विस भी लिख दूंगा, एग्जेम्प्ट गुड्स और सर्विस भी लिख दूंगा, और वो bill invoice cum bill of supply can be issue to unregistered customer बेटा। अच्छा, कस्टमर अगर रजिस्टर्ड है तो तुम्हें को टैक्स इनवॉइस अलग इश्यू करना पड़ेगा टैक्सेबल सप्लाई के लिए, और बिल ऑफ सप्लाई अलग इश्यू करना पड़ेगा एग्जेम्प्ट सप्लाई के लिए बेटा। क्लियर? डन। और हाँ, एक एक्सप्लेनेशन लिख के बोल दिया क्या, invoice cum bill of supply में वो सारे पर्टिकुलर्स होने चाहिए जो टैक्स इनवॉइस में या बिल ऑफ सप्लाई में लिखे होते हैं बेटा। क्लियर? मतलब invoice cum bill of supply का अलग से कोई फॉर्मेट नहीं दिया, कंटेंट अलग से नहीं दिखे, और बोल दिया क्या जो टैक्स इनवॉइस या बिल ऑफ सप्लाई में जो इंफॉर्मेशन लिखनी होती है वो इनमें भी लिखा होना चाहिए बेटा, invoice cum bill of supply में कोई खास बात नहीं। आइए सर, अब कुछ स्पेशल केसेस में बोल दिया क्या, इन फॉलोइंग केस में you may issue any document other than tax invoice बेटा। First, insurer, banking company, financial institution including NBFC ने अगर, अगर अपना अकाउंट स्टेटमेंट भी इश्यू कर दिया, वो भी मंथली बेस पे, सर चल जाएगा, इनको हर transaction wise tax invoice issue करने की जरूरत नहीं है। पढ़िए sir, these people may issue a consolidated tax invoice और any other document in lieu of invoice. मतलब अगर इन्होंने बैंक अकाउंट स्टेटमेंट भी इश्यू कर दिया, मान लेंगे इनवॉइस है बेटा। By whatever name called for supply of services made during a month, मतलब मंथली कंसोलिडेटेड इनवॉइस इश्यू कर सकते हैं। क्लियर सर? ऑप्शनल इंफॉर्मेशन क्या इनके लिए? सीरियल नंबर और एड्रेस ऑफ द रेसिपेंट नहीं लिखा चल जाएगा बेटा, पर बाकी सारी इंफॉर्मेशन जो टैक्स इनवॉइस में चाहिए वो सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए उस स्टेटमेंट में बेटा। क्लियर सर? ये स्टेटमेंट फिजिकली दो, इलेक्ट्रॉनिकली दो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, पर अगर आपने इलेक्ट्रॉनिकली वो स्टेटमेंट दिया थ्रू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तो उसमें सिग्नेचर की जरूरत नहीं है। आइए बच्चों, जीटीए गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी जो गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन कर रही है by road in a goods carriage, उसको टैक्स इनवॉइस तो इश्यू करना ही पड़ता है, साथ में कंसाइनमेंट नोट भी इश्यू करना पड़ता है बिल्टी। तो या तो टैक्स इनवॉइस में ही कंसाइनमेंट नोट की सारी इंफॉर्मेशन लिख दो, या कंसाइनमेंट नोट अलग से इश्यू करो टैक्स इनवॉइस के साथ में, और टैक्स इनवॉइस में कंसाइनमेंट नोट का नंबर डाल दो बेटा, ताकि लिंक हो गया आपस में बेटा। पर उस कंसाइनमेंट नोट में क्या क्या इंफॉर्मेशन होनी चाहिए बेटा? Gross weight of the consignment, मतलब या तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप बिल में ही लिख दो एडिशनली बेटा, ठीक है, या बिल में कंसाइनमेंट नोट को लिंक कर दो और कंसाइनमेंट नोट अलग से इश्यू कर दो बेटा। सर पर उसमें लिखा क्या क्या होना चाहिए बेटा? Gross weight of the consignment, name of the consignor and consignee, registration number of the goods carriage, details of the goods transported, details of place of origin and destination, GSTN, GSTN of the person who is liable to pay the tax, whether is consignor, consignee और जीटीए, कौन लायबल है वो लिखना पड़ेगा उसके अंदर बेटा। देन जो एक रूल नंबर 46 में जो टैक्स इनवॉइस में इंफॉर्मेशन लिखी होती है वो तो है ही है बेटा। तो टैक्स इनवॉइस में जो इंफॉर्मेशन वो तो सब है ही है, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है जीटीए के थ्रू अगर आप ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स कर रहे हो तो बेटा, ठीक है। तो जीटीए को ये एडिशनल इंफॉर्मेशन और लिखनी पड़ेगी साहब। आइए सर, फ्लाइट टिकट, ट्रेन का टिकट एसी वाला टैक्स लगता है ना बच्चों, तो पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस के केस में जो टिकट इश्यू किया है उसी को बिल मान लेंगे, अलग से कोई टैक्स इनवॉइस इश्यू करने की जरूरत नहीं है। पर सीरियल नंबर नहीं हुआ इनवॉइस पे चल जाएगा, एड्रेस ऑफ द रेसिपेंट नहीं हुआ चल जाएगा, बाकी सारी इंफॉर्मेशन जो एक टैक्स इनवॉइस में लिखी होती है वो सारी इंफॉर्मेशन टिकट पे होनी चाहिए बेटा, ठीक है। टिकट को भी मान लेंगे टैक्स इनवॉइस। और हाँ, अगर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू अगर इलेक्ट्रॉनिक आपको टिकट इश्यू हुआ है तो वहां पे सिग्नेचर की जरूरत नहीं है। आइए बच्चों, सर अगर आप मल्टीप्लेक्स स्क्रीन में मूवी देखने गए तो मल्टीप्लेक्स स्क्रीन वाला जो मूवी एग्जिबिट कर रहा है उसको जो टिकट इश्यू करता है बेटा वो उसी को टैक्स इनवॉइस मान लेते हैं। उसमें डिटेल्स ऑफ द रेसिपेंट नहीं हुआ चल जाएगा, पर बाकी सारी इंफॉर्मेशन जो टैक्स इनवॉइस की होती है वो लिखी होनी चाहिए। क्लियर? प्लस अगर वो इलेक्ट्रॉनिकली बिल इश्यू कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक टिकट इश्यू कर रहे हैं, तो उसी को क्या मान लेंगे, टैक्स इनवॉइस मान लेंगे, अलग से बिल इश्यू करने की जरूरत नहीं है। एंड सर ध्यान देना बच्चा, ये जैसे मल्टीप्लेक्स स्क्रीन के लिए लिखा, पर अगर कोई मल्टीप्लेक्स स्क्रीन नहीं है, नॉर्मल थिएटर है बेटा, वो भी चाहे तो ये सेम प्रोसीजर फॉलो कर सकता है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, उसकी चॉइस है बेटा। क्लियर? डन। आइए बच्चों अगला पॉइंट आता है क्या? डिलीवरी चालान। मंगेश भैया ये रिमोट दो ना मुझे। अगला पॉइंट क्या था सर? डिलीवरी चालान। सर डिलीवरी चालान क्या बोलता है बेटा, सुनना बात को ध्यान से। ओके सर, पहली बात तो डिलीवरी चालान क्या होता है बेटा? जैसे टैक्स इनवॉइस में जो कंटेंट होते हैं वो कि वो कंटेंट डिलीवरी चालान पे होते हैं बेटा। जहां पे भी मूवमेंट ऑफ द गुड्स हो रहा है, अगर वो सप्लाई के लिए हो रहा है तो, तो टैक्स इनवॉइस इश्यू करोगे बेटा आप। पर अगर सप्लाई नहीं है, जैसे आप गुड्स रिपेयरिंग के लिए भेज रहे हो, जॉब वर्कर के लिए भेज रहे हो, या सर आप कोई गुड्स अपनी ब्रांच में भेज रहे हो which is not the distinct person, same state में बेटा, अलग रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, क्लियर। या जब आप रिमूव करो तब आपको क्वांटिटी नहीं पता कि कितनी क्वांटिटी मैं बेचने वाला हूं लिक्विड गैस के केस में बच्चों, या एनी अदर केस जब सप्लाई नहीं हो रहा है पर यहां से वहां कहीं गुड्स जा रहा है, तो those goods will be under the cover of a delivery challan. और खास बात, डिलीवरी चालान में कंटेंट क्या क्या होना चाहिए बेटा? सारे वो कंटेंट जो टैक्स इनवॉइस होते हैं वो सब इस पे लिखे होते हैं बेटा, कोई अलग से कंटेंट इसका अलग से नहीं है। पर सर ध्यान देना बेटा, टैक्स इनवॉइस इश्यू करते ही टाइम ऑफ सप्लाई आ जाता है, टैक्स की लायबिलिटी आ जाती है बच्चों। पर डिलीवरी चालान इश्यू करके टैक्स की लायबिलिटी नहीं आती है, आपको कोई टैक्स पे करने की जरूरत नहीं होती है। हाँ है ना भाई? पर टैक्स इनवॉइस इश्यू करते ही टैक्स की लायबिलिटी आ जाएगी, पर डिलीवरी चालान इश्यू किया तो कोई टैक्स की लायबिलिटी नहीं आती बेटा। क्लियर? अब सर एक बात और मत सुनना बेटा, डिलीवरी चालान भी हमेशा ट्रिप्लिकेट कॉपी में होगा बेटा, original for consignee, duplicate for transporter और ट्रिप्लिकेट फॉर कंसाइनी हिमसेल्फ बेटा। अच्छा, ईवे बिल हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है सर। ईवे बिल के केस में सर जहां पे भी movement of the goods exceeding rupees fifty thousand का होता है, वहां अगर टैक्स इनवॉइस इश्यू किया तो टैक्स इनवॉइस नंबर देना पड़ता है, आपने डिलीवरी चालान इश्यू किया तो डिलीवरी चालान साथ में देना पड़ता है along with the e-way bill बेटा। ठीक है sir. Sir goods transported in CKD और एसकेडी कंडीशंस, मतलब कंप्लीट नॉकडाउन कंडीशन या पार्टी नॉकडाउन कंडीशन या लॉट्स या इंस्टॉलमेंट में गुड्स कभी भी जाता है, बैचेस में गुड्स जाता है बेटा, तो ऐसे केस में क्या करने का, जब फर्स्ट लोड निकलेगा, ध्यान देना बड़ा अच्छा पॉइंट है ये वाला, जब फर्स्ट लोड निकलेगा तो पूरे लोड का, मतलब पूरे सप्लाई का आपको टैक्स इनवॉइस इश्यू करना है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जाते वक्त ही। जैसे ही टैक्स इनवॉइस इश्यू किया सप्लायर ने, उसके लिए टाइम सप्लाई आ गया बच्चा, उसको टैक्स पे करना पड़ेगा। पर जब गुड्स जाएगा लॉट्स में, तब फर्स्ट लोड जब जाएगा तब टैक्स इनवॉइस इश्यू तो करना है, पर कस्टमर को टैक्स इनवॉइस लास्ट लोड जब जाएगा तब भेजना है बेटा।
तो तब तक जब हर लोड जाएगा कस्टमर के पास तो उस लोड का, उस पर्टिकुलर लोड का डिलीवरी चालान होगा, प्लस वो टैक्स इनवॉइस जो इश्यू किया था उसका फोटोकॉपी साथ में भेजना पड़ेगा बेटा आपको। और जब लास्ट लोड जाएगा तब आप लास्ट लोड का डिलीवरी चालान और वो ओरिजिनल इनवॉइस जो फर्स्ट लोड के टाइम आपने इश्यू किया था पूरे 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 सप्लाई का, वो आप भेजोगे। और सर ऐसे केस में कस्टमर को आईटीसी का मिलता है, हमने पढ़ा है सेक्शन नंबर 16 सब सेक्शन 2 कि लास्ट लोड जब कस्टमर को रिसीव होगा तब उसको आईटीसी मिलेगा। और सप्लायर पे लायबिलिटी कब आ गई बेटा? फर्स्ट लोड इश्यू करते ही टैक्स इनवॉइस इश्यू करने की लायबिलिटी आ गई, तो सर उस पर टैक्स की लायबिलिटी भी आ गई बच्चों। क्लियर? डन। आइए बच्चों, ये डिलीवरी चालान की कहानी खत्म होती है। अब, अब आइए एक दो सर्कुलर दे रखे वो भी देख लेते हैं बेटा। सबसे पहली बात, सप्लाई ऑन अप्रूवल बेसिस बेटा, सप्लाई ऑन अप्रूवल बेसिस बच्चा, इधर ध्यान। मान लो सर मैं, मैं एक होलसेलर कपड़ों का या ज्वेलरी का बेटा, मैं क्या करता हूं, अलग-अलग शोरूम जाता हूं ज्वेलरी बेचने के लिए, कपड़े बेचने के लिए। मैं कपड़े का एग्जांपल लेता हूं, जल्दी समझ में आएगा बेटा। मेरे पास एक मारुति ओमनी वैन है, वैन देखी होगी बेटा आपने, किडनैपर्स वैन, हाँ है ना भाई। सर मैं एवरी सैटरडे क्या करता हूं, उस वैन में रेडीमेड शर्ट में बेचता हूं बेटा, वो शर्ट्स मैं उस, उस वैन में भर देता हूं बेटा। फिर वो वैन लेके जाता हूं पास के टाउन में, जहाँ पे दुकान वाले हैं बेटा, शोरूम वाले जो मेरे कस्टमर है, उनको शर्ट दिखाता हूं, जितने शर्ट उनको पसंद आए। मान लो 1000 शर्ट लेके निकला, 1000 शर्ट लेके निकला मॉर्निंग में, 1000 शर्ट का मैं डिलीवरी चालान इशू करूंगा बेटा, क्योंकि मेरे को नहीं पता कितने शर्ट बिकेंगे कितने नहीं बिकेंगे। साथ में बिल बुक लेके जाऊंगा साथ में। मैं एक दुकान वाले के पास गया, उसको 100 शर्ट पसंद आए, 100 शर्ट मैंने वही बेच दी, तो जैसे ही भी बेचूंगा वहीं पे बिल इशू कर दूंगा बेटा उसको मैं। सेकंड शोरूम पे गया, उसको 200 शर्ट पसंद आए, 200 शर्ट बेचे, वहीं पे टैक्स इनवॉइस इशू किया 200 शर्ट का बेटा। क्लियर? ऐसे करते करते सर मान लो 800 शर्ट बिक गए बेटा। शाम को जब आ रहा था तब GST ऑफिसर ने गाड़ी रोकी चेक करने के लिए बेटा। मॉर्निंग का डिलीवरी चालान था मेरे पास 1000 शर्ट का बेटा। वो बोलेगा 1000 शर्ट का डिलीवरी चालान है, आपका शर्ट तो कार में केवल 200 ही है, बाकी क्या है? तो सर मैं उसको बताऊंगा बिल बुक, ये देखो मेरे पास बिल बुक है और मैंने 800 शर्ट बेच दी, ये रहे बिल बेटा उनके। क्लियर? और this is how documentation is to be maintained in respect of such transactions. Plus मान लो जो मैंने शर्ट बेचे थे शोरूम वाले वो मेरे स्टेट में ही थे बेटा, तो वो तो इंट्रा स्टेट सप्लाई हो जाएगा। पर अगर वो वैन लेके मैं किसी और स्टेट में गया था गुड्स बेचने के लिए, तो मैं सर मैं कहाँ का, महाराष्ट्र का, और मैंने गुड्स बेची कहाँ, गुजरात, तो सर वो इंटर स्टेट सप्लाई हो जाएगा। और इंटर स्टेट सप्लाई अगर है तो आईजीएसटी लग जाएगा उन सेल पे जो दूसरे स्टेट में हुई बेटा, और जो खुद के स्टेट में हुई उस पर सीजीएसटी और एसजीएसटी बेटा। बोलो यस सर, क्लियर, डन। अब मैंने भले एग्जांपल यहाँ पे किसका लिया है, शर्ट का लिया बेटा। दिस में भी ज्वेलरी आल्सो, दिस में भी एनी गुड्स। सेम वे मान लो मैं आर्टिस्ट हूं बेटा, क्या बनाता हूं, पेंटिंग बनाता हूं बेटा। मैंने अपने आर्ट वर्क आर्ट गैलरी में भेजे डिस्प्ले के लिए, तो जब डिस्प्ले के लिए भेजे हैं वो सप्लाई नहीं हुआ है, तो मैं डिलीवरी चालान के थ्रू आर्ट वर्क भेज दूंगा। जब वहां बिकेगी पेंटिंग तब मैं रेस्पेक्टिव टैक्स इनवॉइस इशू करूंगा और सेम प्रोसीजर फॉलो होगा जो मैंने अभी बताया बेटा आपको। क्लियर, डन। भारत माता की जय। आइए बच्चों, सर हो गया क्या अभी अपना सर डिलीवरी चालान, उसके रिगार्डिंग सारे पॉइंट खत्म। आइए debit note and credit note, बड़ा सुंदर पॉइंट है बेटा।
Debit notes and credit notes section number 34 बोलता है क्या, कब इशू होते हैं बेटा? पहली बात तो डेबिट नोट की बात करता हूं आपसे बच्चा। सर डेबिट नोट कब इशू होगा? अगर मैंने मान लो आपको इनवॉइस में जो वैल्यू लिखी वो 1 लाख लिखी बेटा, बाद में किसी एस्केलेशन क्लोज या किसी वजह से वैल्यू बढ़ गई, 20,000 रुपए वैल्यू बढ़ गई, तो मैं 20,000 का डेबिट नोट इशू करूंगा by giving reference to the original tax invoice बेटा। या कभी मान लो मैंने टैक्स लगाया 5% पर रेट हो गई कितनी 12%, और बाद में पता पड़ा कि मेरे को तो 12 पे करना है, तो 7% का मैं क्या कर दूंगा, डेबिट नोट इशू कर दूंगा आपको बच्चा, क्लियर। और इस डेबिट नोट के बेस पे आपको आईटीसी मिल जाएगा अगर आप एलिजिबल हो तो बेटा, ठीक है सर। अच्छा, डेबिट नोट इशू करने का कोई टाइम लिमिट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं बेटा। अब बात करूंगा इसकी क्रेडिट नोट की बेटा। अगर मैंने बिल पे वैल्यू ज्यादा लिख दिया या टैक्स का अमाउंट ज्यादा लगा दिया या goods were found to be deficient या आपने मुझे सेल रिटर्न कर दिया या services were found to be deficient बेटा, तो ऐसे केस में रीनेगोशिएट हुआ, रीनेगोशिएट हुआ कॉन्ट्रैक्ट और वैल्यू कम हो गई बेटा, तो ऐसे केस में मैं जो सप्लायर है, supplier will issue a credit note to the customer, और सर उस क्रेडिट नोट के बेस पे जैसे मान लो मैंने ओरिजिनली इनवॉइस इशू किया था 10 लाख का, उस पे 18% टैक्स था 1,80,000 बेटा, तो 11,80,000 का मैंने आपको टैक्स इनवॉइस इशू किया था बेटा। अब आपको सर किसी कारण से कॉन्ट्रैक्ट में वैल्यू कम हो गई बेटा, और मैं 2 लाख का आपको क्रेडिट नोट इशू कर रहा हूं बेटा, तो 2 लाख प्लस 18% कितना हो गया, 2,36,000 का मैं क्रेडिट नोट इशू करूंगा। कैसे इशू करूंगा बेटा, देखना वापस से ध्यान से। यहाँ पे क्रेडिट नोट इशू करूंगा 2 लाख और उस पर GST मान लो आई GST था बेटा, तो 36,000 आई GST टोटल हो गया कितना, 236,000 का मैंने आपको क्रेडिट नोट इशू किया बेटा। अब सुनो सर, इस क्रेडिट नोट के बेस पर मेरी लायबिलिटी 36,000 की उस महीने ही कम हो जाएगी जिस महीने मैंने क्रेडिट नोट इशू किया बेटा। जिस महीने में मैंने क्रेडिट नोट इशू किया है उस महीने की लायबिलिटी 36,000 से कम हो जाएगी, या मान लो उस महीने में लायबिलिटी नहीं है तो मैं रिफंड भी लेके आ जाऊंगा गवर्नमेंट से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पर कंडीशन क्या है सर, जो मैंने क्रेडिट नोट के बेस पे मेरी लायबिलिटी कम करी है उतना प्रोपोर्शनेट, उतना उतना आईटीसी रेसिपेंट अगर लिया तो उतना आईटीसी रिवर्स करना पड़ेगा बेटा उसको। क्लियर, समझे मेरी बात? ये बात आपने और मैंने वैल्यूएशन में भी पढ़ी थी बेटा, ठीक है मालिक। पर सिंस क्रेडिट नोट की वजह से मेरी लायबिलिटी कम हो रही है सर, इसलिए क्रेडिट नोट इश्यू करने का एक टाइम लिमिट फिक्स कर दिया कि जिस फाइनेंशियल ईयर से रिलेटेड वो टैक्स इनवॉइस था वो फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद अगले फाइनेंशियल ईयर का थर्टीएथ नवंबर या actual filing of my annual return whichever is earlier, उस दिन तक ही मैं क्रेडिट नोट इशू कर सकता हूं, उसके बाद मैं क्रेडिट नोट इशू नहीं कर सकता। I repeat, the time limit within which I can issue the credit note is, जिस फाइनेंशियल ईयर में मैंने टैक्स इनवॉइस इशू किया था उस फाइनेंशियल में तो मैं इशू कर ही सकता हूं क्रेडिट नोट, उसके बाद भी थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier तक मैं क्रेडिट नोट इशू कर सकता हूं सर। पर डेबिट नोट इशू करने का कोई टाइम लिमिट नहीं है, क्योंकि अरे डेबिट नोट से तो गवर्नमेंट का टैक्स बढ़ेगा, गवर्नमेंट को पैसा आएगा, आए, आएगा पैसा तो कोई लिमिट नहीं दी बेटा। हाँ, रेसिपिएंट जब क्रेडिट, सॉरी, सप्लायर जब क्रेडिट नोट इशू करता है तब उसकी लायबिलिटी कम होती है, गवर्नमेंट का रेवेन्यू कम होता है, इसलिए उसकी टाइम लिमिट फिक्स कर दी बच्चों। क्लियर? डन। इसी के साथ ये डेबिट नोट और क्रेडिट नोट भी खत्म होता है अब। और सर ध्यान देना बच्चों, आपने पूरे साल भर में मल्टीपल इनवॉइसेस इशू किए तो उसके लिए आप सिंगल डेबिट नोट या सिंगल क्रेडिट नोट भी इशू कर सकते हो। मतलब मल-, अलग, मतलब हर बिल का एक डेबिट नोट क्रेडिट नोट जरूरी नहीं बेटा। A registered person can issue consolidated debit note और credit note in respect of multiple invoices issued in a financial year. कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसी के साथ क्रेडिट नोट डेबिट नोट भी खत्म होता है अब। तो सरकार अब दो पॉइंट बचे हमारे, कौन से? ई इनवॉइस और सर डायनेमिक क्यूआर कोड वाले पॉइंट। तो सर एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, यहां तक आपके एंड पे रिवाइज कर लिए एंड सर उसके बाद कंटिन्यू करेंगे हम कहां से, अगले पॉइंट से बेटा। भारत माता की जय।